आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। श्री सूक्त से संबंधित मैं कई सारे प्रश्नों का उत्तर इस वीडियो में देने वाला हूं। तो मैं आप सभी को बता दूं कि मैं किस प्रश्नों का उत्तर बताने वाला हूं। तो सबसे पहला है, श्री सूक्त क्या है, श्री सूक्त का पाठ कितनी बार करना चाहिए, श्री सूक्त को कैसे सिद्ध कर सकते हैं, श्री सूक्त का पाठ करने से क्या होता है, यानी श्री सूक्त के लाभ क्या हैं, श्री सूक्त का हवन कैसे कर सकते हैं, क्या श्री सूक्त का पाठ करने से माता लक्ष्मी सच में प्रसन्न होती है। इन सारे प्रश्नों का उत्तर मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अवश्य सुनिएगा। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि श्री सूक्त क्या है। हिंदू धर्म में देवी देवताओं की कृपा प्राप्त करने के लिए विभिन्न सूक्त अनादिकाल से सिद्ध हैं। श्री सूक्त उनमें से एक विशिष्ट सूक्त है। श्री सूक्त विश्व के सबसे प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद से लिया गया है। श्री सूक्त महालक्ष्मी माता को समर्पित है। कहा जाता है कि जिस घर में श्री सूक्त का पाठ होता है, नियमित रूप से होता है, उस घर में धन की कभी कमी नहीं होती है। श्री सूक्त पाठ करने से धन संपत्ति की वृद्धि होती है, समाज में आपको सम्मान प्राप्त होता है, आपको कभी धन की कमी महसूस नहीं हो सकती। साथ ही मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि श्री सूक्त का पाठ आखिर कितनी बार करना चाहिए। धन की प्राप्ति व महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए साधक को प्रतिदिन आठ बार या फिर सोलह बार श्री सूक्त का पाठ अवश्य करना चाहिए। मैं फिर से दोहरा दूं कि महालक्ष्मी की अगर कृपा अगर आपको प्राप्त करनी है तो कम से कम आठ बार या फिर सोलह बार श्री सूक्त का पाठ प्रतिदिन करना अति आवश्यक होता है। लेकिन मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, शुरुआती अवस्था में जो भी साधक, जो भी भक्त अगर श्री सूक्त का पाठ कर रहे हैं तो वो एक बार भी कम से कम पढ़ सकते हैं। उसके बाद जब श्री सूक्त कंठस्थ हो जाएगा, यानी आपको पूरी तरीके से श्री सूक्त में याद हो जाएगी, तब आपको पढ़ने में आसानी होगी, तब आप आठ बार या सोलह बार श्री सूक्त का पाठ प्रतिदिन कर सकते हैं। अब मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि श्री सूक्त को सिद्ध कैसे करें। श्री सूक्त सिद्ध होने पर इस संसार में कोई भी वस्तु आपके लिए दुर्लभ नहीं हो सकती। आप जो चाहेंगे वो संभव हो सकता है। जो व्यक्ति श्री सूक्त को सिद्ध कर लेता है उसको संसार की धन दौलत ऐश्वर्य आदि सब कुछ प्राप्त हो जाता है, यानी मिल जाता है। श्री सूक्त को सिद्ध करने के लिए आपको कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, जिसमें पहले नंबर पर है कि प्रतिदिन श्री सूक्त का पाठ 16 बार आपको अवश्य करना है, यानी हर रोज 16 बार श्री सूक्त का पाठ आपको अवश्य करना है। दूसरे नंबर पर है श्री सूक्त का पाठ करने के बाद आपको हवन भी अवश्य करना चाहिए, वो भी श्री सूक्त के मंत्रों से। फिर तीसरे नंबर पर है मन व तन दोनों को पवित्र रखना चाहिए, स्वच्छ रखना चाहिए। चौथे नंबर पे है वाणी और किसी को गलत ना बोलें, यानी वाणी के द्वारा आप किसी को गलत ना बोलें, अपशब्द ना बोलें, ना ही किसी का अपमान करें। पांचवें नंबर पर है पैसा आदि का अपमान कभी ना करें, नहीं तो लक्ष्मी जी यानी धन की देवी रुष्ट होकर चली जाती हैं। और साथ ही कई लोग का प्रश्न आता है कि श्री सूक्त पाठ करने से क्या लाभ है, इसके बेनिफिट्स क्या है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि श्री सूक्त पाठ करने से महालक्ष्मी की कृपा बरसती है, धन संपत्ति की अपार वृद्धि होने लगती है, दरिद्रता शीघ्र ही दूर होने लगती है। श्री सूक्त के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। श्री सूक्त से विशेष लाभ यही है कि घर में धन की कभी कमी नहीं होती और महालक्ष्मी आपसे हमेशा प्रसन्न रहती है। महालक्ष्मी की कृपा से अन्न व धन खूब बरसने लगता है। श्री सूक्त का हवन कैसे करें? श्री सूक्त का हवन करने के लिए सबसे पहले श्री सूक्त का पाठ करें। सर्वप्रथम महालक्ष्मी की पूजा करें, उनका षोडशोपचार पूजन करके श्री सूक्त का पाठ शुरू कर महालक्ष्मी के मंत्र से जाप भी करें और श्री सूक्त के 108 बार पाठ करने के बाद श्री सूक्त के 16 मंत्रों से हवन करें ताकि आपका ये श्री सूक्त सिद्ध हो सके और इसका आप भरपूर लाभ उठा सकें। अभी भी कई लोग के मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि श्री सूक्त का पाठ करने से धन आता रहेगा या नहीं। श्री सूक्त का नियमित पाठ करने से धन अवश्य आने लगता है। महालक्ष्मी की कृपा होती है व उनकी कृपा से धन हमेशा आता रहता है। आपके घर के भंडारे हमेशा भरे रहते हैं। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का एकमात्र जरिया है कि आप श्री सूक्त का पाठ अवश्य करें और दूसरों के प्रति कभी भी गलत भावना ना रखें, ना ही किसी से दुराचार व्यवहार करें। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद। जय माता दी।